Principles of Systematics module 128, one way analysis of variance. हमने ये देखा कि one way analysis of variance दो से ज़्यादा सैंपल्स के मीन्स को कंपेयर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और जब हम one way analysis of variance को कंप्यूट करते हैं तो उसके लिए हमने एक टेबल को फिल करना होता है। इस स्लाइड के अंदर अगर हम देखें तो इस स्लाइड के अंदर यहाँ पे रेप्लिकेट्स दिखाए गए हैं। ये थ्री डिस्ट्रिक्ट्स हैं, लाहौर डिस्ट्रिक्ट, सियालकोट डिस्ट्रिक्ट और सरगोधा डिस्ट्रिक्ट। हमने हर डिस्ट्रिक्ट से चार चार सैंपल्स कलेक्ट किए। अब जो सरगोधा से हमारे पास जो सैंपल्स आए उसकी जो वैल्यूज थी वो एट, सिक्स, फाइव और वन है। इसका जब हमने मीन निकाला तो ये फाइव आया, यानी ये इसका ग्रुप मीन है। इसी तरीके से सियालकोट से जो हमारे पास डाटा आया उसके अंदर जो वैल्यूज थी टेन, फोर्टीन, इलेवन, नाइन, इन सब का जब हमने मीन निकाला तो वो इलेवन है। इसी तरीके से हमारे पास जो लाहौर है, लाहौर के अंदर जो चार वैल्यूज हैं उसका जब हमने मीन निकाला तो वो एट आया। अब यहाँ पे हमारे पास तीन मीन आए। ये जो मीन हमारे पास आए हैं इनको हम ग्रुप मीन कहेंगे। लाहौर का जो मीन है वो एट है, सियालकोट का जो मीन है वो इलेवन है और जो सरगोधा है उसका मीन हमारे पास फाइव है। ये ग्रुप मीन है। अब अगर हम इन तीनों को ऐड कर दें और इसको ऐड करने के बाद हम इन तमाम वैल्यूज़ को तीन पे डिवाइड कर दें तो हमारे पास एक और वैल्यू आएगी। ये जो हमारे पास वैल्यू आएगी एट, ये ग्रैंड मीन होगा। यानी पहले हमने ग्रुप मीन निकाले, अब हमने उनका ग्रैंड मीन निकाल लिया। अब इस स्लाइड के अंदर अगर हम देखें तो हमारे पास जो सोर्स ऑफ वेरिएशन आई, जो हमारे पास बिटवीन ग्रुप वेरिएशन है वो 72 आई, जो विदन ग्रुप वेरिएशन है वो हमारे पास 102 आई, और जो टोटल वेरिएशन यानी इन दोनों को अगर हम सम करें तो ये 174 है। इसी तरीके से अगर हम डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात करें तो डिग्री ऑफ फ्रीडम हमारे पास टू, ये टू हमारे पास कैसे आया, क्योंकि पिछली स्लाइड के अंदर अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारे पास तीन ग्रुप्स हैं, यानी लाहौर, सियालकोट और सरगोधा। इनमें से हमने एक माइनस किया, एन माइनस वन, तो ये हमारे पास यहाँ पे जो between group degree of freedom है वो टू आया, यानी total number of groups minus one.
तो उसको हमने यहाँ पे लिखा। अब अगर हम इस लास्ट स्लाइड के अंदर देखें तो हर डिस्ट्रिक्ट से हमने चार चार सैंपल्स लिए हैं, तो टोटल सैंपल हमारे पास मिला के कितने हो गए? ट्वेल्व। अब ये जो ट्वेल्व सैंपल्स हैं, इन ट्वेल्व में से हम टोटल ग्रुप टोटल ग्रुप हमारे पास कितने थे? लाहौर, सियालकोट और सरगोधा तीन थे, तो ट्वेल्व में से हमने थ्री माइनस कर दिए तो हमारे पास जो आंसर आया नाइन। इसका मतलब ये हुआ कि जो विदन ग्रुप हमारे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम है वो नाइन है। अब हम एमएस निकालते हैं। एमएस निकालने के लिए हम क्या करते हैं, हमारे पास जो बिटवीन ग्रुप वेरिएशन है उसको अगर हम उसके कंसर्न डिग्री ऑफ फ्रीडम से डिवाइड कर दें, मसलन 72 को 2 से अगर हम डिवाइड करें तो हमारे पास 36 की वैल्यू आएगी। ये हमारे पास एमएस आ गया। इसी तरीके से अगर हम 102 को 9 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास 11.33 आएगा, जो कि एमएस की वैल्यू है। इसी तरीके से एफ वैल्यू कैसे हम कंप्यूट करेंगे? एफ वैल्यू कंप्यूट करने के लिए हम ये जो एमएस बिटवीन ग्रुप का है यानी 36, इसको 11.33 से डिवाइड करेंगे। अगर हम 36 को 11.33 से डिवाइड करें तो हमारा आंसर 3.17 आएगा। ये जो हमारी वैल्यू है ये एफ कैलकुलेटेड वैल्यू कहलाएगी। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारे पास एफ कैलकुलेटेड वैल्यू है इसको हम स्टैंडर्ड जो वैल्यू है जो टेबल के अंदर दी गई होती है उससे कंपेयर करते हैं। ये तमाम जो स्टैट की बुक्स होती हैं उसके लास्ट के ऊपर टेबल्स दिए होते हैं, वहां पे ANOVA का या एफ का टेबल मौजूद होता है। वहां से हम जो स्टैंडर्ड वैल्यू है उसको चेक करेंगे और अपनी जो कैलकुलेटेड वैल्यू है उसके साथ कंपेयर करेंगे। अब अगर हमारा जो आंसर है वो टेबल की जो स्टैंडर्ड वैल्यू है उससे छोटा आए तो इसका मतलब ये है कि जिन ग्रुप्स को हमने कंपेयर किया उनके अंदर स्टैटिस्टिकली सिग्निफिकेंट डिफरेंस मौजूद नहीं है। लेकिन अगर हमारी जो कैलकुलेटेड वैल्यू है वो टेबल की वैल्यू से बढ़ जाए तो इसका मतलब ये है there is a statistical difference between the groups.